हेलो गाइज, SUCCESSKEY98 में आप सभी का स्वागत है और जीएस का क्लास आ गया है, साढ़े आठ बज चुके हैं। सबसे पहले जो भी फ्रेंड्स नए जुड़े हैं चैनल के साथ, SUCCESSKEY98 को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन के बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। आप लोगों को सारे क्लास का पीडीएफ मिलता है SUCCESSKEY98.in पर। आप लोगों को अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलता है कोई भी क्लास का तो ज़रूर से जुड़ जाइएगा टेलीग्राम से SUCCESSKey98। ये मेरा आज 5thclass है, जीएस का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। हर रोज़ 50-50 करके क्वेश्चन करा रहे हैं आप लोगों के लिए, खास तौर पर एनटीपीसी और ग्रुप डी का जो एग्जाम आने वाला है उसके लिए, ठीक है जी हाँ। सारे क्ला-, क्लासेस के प्लेलिस्ट रेडी किए हुए हैं, मैथ्स का, रीजनिंग का, जीएस का और करंट अफेयर्स का, तो आप लोग आराम से जाकर वहां पर SUCCESSKEY98 पर प्लेलिस्ट खोल के पढ़ लीजिएगा। क्लास का टाइमिंग हर रोज़ आप लोगों के साथ शेयर करते हैं ताकि आप लोगों का कोई भी क्लास मिस ना हो। मैथ्स का आता है 6 बजे, रीजनिंग आता है रात 10 बजे, जीएस का क्लास अभी चल रहा है 8:30 बजे और करंट अफेयर्स हर रोज़ सुबह आता है 4:30 बजे। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए स्टार्ट करेंगे आज का क्लास अपने पहले क्वेश्चन के साथ। हमेशा की तरह 4 ऑप्शन होंगे, आप लोग हर रोज जैसे उत्तर बताते हैं वैसे ही आज भी सही सही उत्तर बताइएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करवाते हैं आज का क्लास। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। पहला क्वेश्चन क्या है? लोसर त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है, ये आप लोग को बताना है। ऑप्शन है असम में, उड़ीसा में, नागालैंड में या फिर सिक्किम में। देखिए लोसर त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है, तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, सिक्किम में मनाया जाता है। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी सिक्किम में मनाया जाता है लोसर त्योहार। ध्यान रखिएगा इसका, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम्स में। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन हमारा आपके स्क्रीन पर आ गया है। चलिए, कान्हा टाइगर रिजर्व में किस टा-, कान्हा टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? देखिए यहाँ दो बार में है। कान्हा टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? रेलवे स्पेशल क्वेश्चन है, आप लोग को बताना है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है ऑलरेडी रेलवे के एग्जाम में। ऑप्शन आपके सामने है महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब है railway special question option number D, Madhya Pradesh में स्थित है कान्हा नेशनल पार्क या कान्हा टाइगर रिजर्व। याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा। मध्य प्रदेश का कैपिटल सिटी है भोपाल, जरूर याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। जी हाँ, अच्छा, मध्य प्रदेश का कैपिटल सिटी भोपाल याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। तीसरा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पाल राजवंश का पहला शासक कौन था? देखिए ये पाल नहीं है, ये पाला है, ध्यान रखिएगा। इंग्लिश में पर देखिए वहां पर पाला डायनेस्टी लिखा हुआ है। तो पाला राजवंश का पहला शासक कौन था ये आप लोग को बताना है। ऑप्शन है गोपाला, विजयनाथन, धर्मपाला या फिर भास्करन। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है, देखिए पाला से ही नाम आ रहा है गोपाला, तो ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा। पाला डायनेस्टी पूछेगा तो फर्स्ट रूलर इसका गोपाला नाम याद रखिएगा। पाला राजवंश का पहला शासक गोपाला था। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। चौथा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, गोपनीयता का अधिकार किसके तहत आता है, किस आर्टिकल के तहत, ये आप लोग को बताना है। आर्टिकल का नाम दिया हुआ है अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 20, अनुच्छेद 21 या फिर अनुच्छेद 18। आर्टिकल 19, आर्टिकल 20, आर्टिकल 21 या फिर आर्टिकल 18। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 21। Right of privacy comes under article 21, याद रखिएगा अनुच्छेद 21। पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, भारतीय राजनीतिक पार्टी एनसीपी, बहुत बार हम लोग नाम सुनते हैं एनसीपी का न्यूज़ वगैरह में, तो भारतीय राजनीतिक पार्टी एनसीपी का पूरा रूप क्या है ये आप लोग को बताना है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इलेक्शन का टाइम चल रहा है तो ध्यान से इस क्वेश्चन का सही उत्तर याद रखिएगा जिनको भी नहीं पता है। ऑप्शन आपके सामने है Nationalist Congress Party, option number B है National Congress Party, option number C है नेशनल कम्युनिस्ट पार्टी या फिर ऑप्शन नंबर डी है नेशनलिस्ट कम्युनिस्ट पार्टी। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल जो सही जो उत्तर है वो जरूर याद रखिएगा। इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number A Nationalist Congress Party. Option number A याद रखिएगा, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी। जी हाँ, शरद पवार, बिल्कुल एनसीपी के हेड है शरद पवार, इनका नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे छठे नंबर क्वेश्चन पे, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन कब स्थापित किया गया था? देखिए क्वेश्चन ध्यान से, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन कब स्थापित किया गया था? 1951 में, उन्नीस सौ अंठानवे में, 2004 में या फिर 1980 में? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर आप लोग बता सकते हैं कमेंट्स में, अगर आप लोगों को पता है तो फटाफट आप लोग कमेंट कर सकते हैं इस उत्तर के लिए। बहुत सारे पिछले क्वेश्चंस के जवाब मुझे सही मिल रहे थे, आशा करता हूं इस क्वेश्चन का भी जवाब आप लोग सही सही दे रहे होंगे। तो यहां पर मैं आप लोग को बताना चाहता हूं इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी 2004। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी 2004 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे सातवें नंबर क्वेश्चन पे, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 24 कारखानों में बच्चों के रोजगार के प्रति निषेध आदि किससे संबंधित है, ये आप लोग को बताना है। देखिए चाइल्ड लेबर के बारे में ये बता रहा है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 24 कारखानों में बच्चों के रोजगार के प्रति निषेध आदि किससे संबंधित है? भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकार या फिर राजनीति के निर्देशक सिद्धांत। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही है उत्तर वो है ऑप्शन नंबर ए, पहला ऑप्शन भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार। याद रखिएगा भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे आठवें नंबर क्वेश्चन पे जल्दी से। सर्वाधिक टेस्ट शतक किसके नाम है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड कप आने वाला है तो इस टाइप के क्वेश्चन का ध्यान रखिएगा। सर्वाधिक टेस्ट शतक किसके नाम है? Jacques Kallis, Sachin Tendulkar, Ricky Ponting या ब्रायन लारा। सारे जितने भी फ्रेंड्स देख रहे हैं इस क्वेश्चन को, आशा करता हूं सही जवाब ही मिलेगा मुझे इस क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब आप लोग खुद दे रहे हैं वो है option number B Sachin Tendulkar. सर्वाधिक टेस्ट शतक सचिन तेंदुलकर के नाम है। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया है। जी हाँ, कैन लव हैपन ट्वाइस। देखिए ये एक पुस्तक है, एक किताब है, इसके लेखक कौन है ये आप लोग को बताना है। बहुत ही फेमस बुक है ये। कैन लव हैपन ट्वाइस के लेखक कौन है? केशव अनिल, रविंदर सिंह, सुदीप नगरकर या फिर अरविंद अडीगा। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है option number B Ravinder Singh. याद रखिएगा option number B Ravinder Singh इसका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे दसवें नंबर क्वेश्चन पे। दुनिया की सबसे लंबी सीमा किन दोनों देशों के बीच है, ये आप लोग को बताना है। इनमें से कौन से वो दो देश हैं जिनकी जो सीमा है, बॉर्डर है, वो दुनिया के सबसे लंबी है। तो ऑप्शन आपके सामने है ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, इंडिया और चाइना, स्विट्जरलैंड और इटली या फिर कनाडा और यूएसए। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर जो है वो याद रखिएगा। साथ ही साथ एक चीज़ आप लोग को बताऊंगा, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, खास तौर पर रेलवे के लिए। रेलवे स्पेशल क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ये क्वेश्चन सेम टू सेम आ सकता है आपके एग्जाम में। इस क्वेश्चन का सही उत्तर याद रखिएगा कनाडा और यूएसए। ठीक है, कनाडा और यूएसए की जो सीमा है वो सबसे ज़्यादा लंबी है पूरे विश्व में। आगे बढ़ते हैं, चलिए, किसने कहा संसदीय प्रणाली दैनिक और साथ ही समय-समय पर सरकार का मूल्यांकन करती है? ये आप लोग को बताना है किसने कहा था ये। क्या कहा था? संसदीय प्रणाली दैनिक और साथ ही समय-समय पर सरकार का मूल्यांकन करती है, ये किसने कहा था? B R Ambedkar, B N Rao, Jawaharlal Nehru या राजेंद्र प्रसाद। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है option number A B R Ambedkar. याद रखिएगा क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बी आर अंबेडकर याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं बारहवें नंबर क्वेश्चन पे।
बारहवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है, देखते हैं इसको। निम्नलिखित में से किसके पास नई अखिल भारतीय सेवा बनाने की शक्तियां हैं? ये आप लोग को बताना है। निम्नलिखित में से किसके पास नई अखिल भारतीय सेवा बनाने की शक्तियां हैं? तो इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वो है राज्यसभा, संघ लोक सेवा आयोग, केंद्र मंत्रिमंडल या फिर कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय। तो इस क्वेश्चन का बिल्कुल जो सही उत्तर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए राज्यसभा। जैसा कि आप लोग खुद बता रहे थे इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन नंबर ए राज्यसभा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। याद रखिएगा बारहवें नंबर क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए राज्यसभा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन ये वाला बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ऑलरेडी बहुत बार पूछा जा चुका है एग्जाम्स में। पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी परत को क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन आपके सामने है मेंटल, कोर, क्रस्ट या एक्सोस्फीयर। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी क्रस्ट। पृथ्वी की सतह पर सबसे ऊपरी परत को क्रस्ट कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। देखिए ज्योग्राफी का जो क्लास, ये सारे टॉपिक्स आप लोग के वहाँ कवर हो रहे हैं Education key86 पर पूरे डिटेल के साथ। तो ज़रूर आप लोग Education key86 पर हिस्ट्री और ज्योग्राफी का वीडियो देखिएगा, पूरे डिटेल के साथ वहाँ शेयर किए जा रहे हैं इस टाइप के सारे क्वेश्चन। चलिए आगे बढ़ेंगे। 14 नंबर क्वेश्चन आ गया है। एक वाहन में मीटर जो वाहन द्वारा कवर दूरी की गणना करता है उसे क्या कहा जाता है? देखिए हर वाहन में एक मीटर होता है, आप लोग को बताना है उसके द्वारा कवर दूरी की गणना करता है उसको क्या कहा जाता है। सभी को पता होना चाहिए और सभी से सही उत्तर चाहिए इस क्वेश्चन का। ऑप्शन है आपके सामने स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, थर्मोमीटर या फिर किलोमीटर। इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो जरूर याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी ओडोमीटर। याद रखिएगा ओडोमीटर इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी। आगे बढ़ेंगे पंद्रहवें नंबर क्वेश्चन पे। हाइड्रोजन की परमाणु संख्या क्या है? क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। जनरल साइंस के लिए जरूर इस टाइप के क्वेश्चन याद रखिएगा, मिस मत कीजिएगा। इस क्लास का पूरा पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा Successkey98.in से, और पीडीएफ का रिवीजन जरूर कीजिएगा एग्जाम के पहले। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर डी एक, हाइड्रोजन की परमाणु संख्या एक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ेंगे सोलवा नंबर क्वेश्चन आ गया है, डेनमार्क की राजधानी क्या है? ऑप्शन आपके सामने है, कोपेनहेगन, स्टॉकहोम, वियना या ओस्लो। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है डेनमार्क की राजधानी का, वो है ऑप्शन नंबर ए, कोपेनहेगन। याद रखिएगा, कोपेनहेगन राजधानी है डेनमार्क का। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, सत्रहवें नंबर क्वेश्चन पे। सत्रहवां नंबर क्वेश्चन चल रहा है, तमिलनाडु की संसदीय सीटों की संख्या राज्यसभा में कितनी है? राज्यसभा के लिए पूछ रहा हूं मैं, बारह है, सोलह है, अठारह है या फिर इकतीस है। तमिलनाडु की संसदीय सीटों की संख्या कितनी है राज्यसभा में? तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है सी, अठारह है। याद रखिएगा, सी अठारह सीटें हैं राज्यसभा। चलिए, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? याद रखिएगा इस क्वेश्चन का, इस टाइप के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आते हैं, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के लिए क्वालिफाई करता है, तो ज़रूर याद रखिएगा संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? मुक्केबाजी, कबड्डी, फुटबॉल या बास्केटबॉल। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है, सभी को पता है, football. Option number C football इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। संतोष ट्रॉफी जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। आगे बढ़ेंगे उन्नीसवें नंबर क्वेश्चन पे। देखिए एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया है। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं और आप लोग आंसर नहीं दे पाते हैं, तो ध्यान से इस टाइप के क्वेश्चन जितने भी आएंगे उसको अच्छे से याद रखिएगा। क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। एक शरीर के वजन, जिसको हम लोग डब्ल्यू बोलते हैं, को किस सूत्र द्वारा दिया जा सकता है? मतलब W का इक्वल टू क्या हम लोग मान सकते हैं वेट में, ठीक है। एक शरीर के वजन यानी W को किस सूत्र द्वारा दिया जा सकता है? तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है W equal to M V, W equal to M F, W equal to M S या फिर W equal to M G. Weight की बात कर रहा हूँ, वजन की बात कर रहा हूँ मैं, तो इसलिए इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है जरूर याद रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, बार बार मैं बोल रहा हूँ। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है W equal to M G. याद रखिएगा W equal to M G, option number D इसका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे, बीसवां नंबर क्वेश्चन, लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? जी हाँ, इस टाइप के क्वेश्चन बार बार आते हैं। लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? G V Malvankar, Sarvepalli Radhakrishnan, M Ananthasayanam Ayyangar या फिर डॉक्टर पी वी चेरियन। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है option number A, G V Malvankar. याद रखिएगा। और अभी प्रेजेंट जो लोकसभा स्पीकर हैं वो हैं सुमित्रा महाजन। नाम इनका जरूर याद रखिएगा प्रेजेंट का भी, क्योंकि ये करंट अफेयर्स में आ सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं इक्कीसवें नंबर क्वेश्चन पे।
चलिए, वॉकिंग विथ लायंस किताब किसने लिखी थी, ये आप लोग को बताना है। वॉकिंग विथ लायंस किताब किसने लिखी थी? ऑप्शन आपके सामने है के नटवर सिंह, कपिल देव, किरण बेदी या सरोजनी नायडू। तो यहाँ पर देखिए कपिल देव, किरण बेदी, सरोजनी नायडू नहीं है। यहाँ पर इसका सही उत्तर है के Natwar Singh, option number A। याद रखिएगा वॉकिंग विद द लायंस किताब के नटवर सिंह द्वारा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, भालाचंद्र नेमाडे को किस भाषा में कार्य के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? ठीक है, भालाचंद्र नेमाडे ने किस भाषा में कार्य के लिए ज्ञानपुर ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता है, ये आप लोग को बताना है। भाषा कौन सी थी? गुजराती, मराठी, हिंदी या तेलुगु? ऑप्शन में से इसका सही उत्तर मैं आप लोग को बताऊंगा। इस टाइप के क्वेश्चन का ध्यान जरूर रखिएगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी मराठी। ठीक है, बाईसवें नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी मराठी। तेईसवां नंबर क्वेश्चन आ गया स्क्रीन पर। निम्नलिखित वैज्ञानिकों में से किसे जीव विज्ञान के पिता के रूप में भी जाना जाता है? याद रखिएगा ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। किसे जीव विज्ञान के पिता के रूप में भी जाना जाता है? तो हर्बर्ट स्पेंसर, एरिस्टोटल, लैमार्क या फिर डार्विन। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी एरिस्टोटल। नाम याद रखिएगा, इनको जीव विज्ञान के पिता के रूप में भी जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी एरिस्टोटल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कौन सी कोशिका पौधों के विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों में वृद्धि करती है? आप लोग को कोशिका का नाम बताना है। तो स्थायी, त्वचीय, मेरिस्मेटिक या फिर परिपक्व। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी मेरिस्मेटिक। कौन सी कोशिका पौधों में विभिन्न अंगों को जन्म देती है और पौधों में वृद्धि करती है? तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा मेरिस्मेटिक, ऑप्शन नंबर सी। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। आगे आता है मेरा पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। जी हाँ, रोडेंटिया मुरीडे किसका वैज्ञानिक नाम है? रोडेंटिया मुरीडे किसका वैज्ञानिक नाम है ये आप लोग को बताना है। माउस का यानी चूहा का, गिलहरी का, बंदर का या छिपकली का। रोडेंटिया मुरुडे जो है वो है वैज्ञानिक नाम माउस का यानी चूहे का, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। इस टाइप के जितने भी वैज्ञानिक नाम मिलेंगे आप लोग एक बार सारा पढ़ लीजिएगा, यहाँ से एक दो नंबर का क्वेश्चन आता है हमेशा। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
सांची में बौद्ध स्मारक किसने बनाया है? सांची में बौद्ध स्मारक किसने बनाया है? मुगल राजवंश, मौर्य राजवंश, गुप्त राजवंश या फिर चोल राजवंश? तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर बी, मौर्य राजवंश या मौर्य डायनेस्टी। सांची में बौद्ध का स्मारक मौर्य राजवंश ने बनाया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सत्ताईसवां नंबर क्वेश्चन आ गया है, निम्नलिखित में से कौन होम्योग्लोबिन का प्राथमिक कार्य है? ये आप लोग को बताना है। निम्नलिखित में से कौन होम्योग्लोबिन का प्राथमिक कार्य है? ऊर्जा का उपयोग, एनीमिया की रोकथाम, बैक्टीरिया का विनाश या ऑक्सीजन परिवहन के लिए। याद रखिएगा, इसका सही उत्तर जरूर याद रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। इसका सही उत्तर है ऑक्सीजन परिवहन के लिए, टू ट्रांसपोर्ट ऑक्सीजन। ठीक है, आगे बढ़ेंगे 28वें नंबर क्वेश्चन की ओर। इसका सही उत्तर था ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, निम्नलिखित में से कौन होम्योग्लोबिन का प्राथमिक कार्य है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सही उत्तर है ऑक्सीजन परिवहन के लिए। अगला क्वेश्चन मेरा स्क्रीन पर आ गया है, 28वां नंबर क्वेश्चन। जी हाँ, सौरिया लैक्रिटिडे किसका वैज्ञानिक नाम है? सौरिया लैक्रिटिडे किसका वैज्ञानिक नाम है? मगरमच्छ का, दरियाई घोड़ा का, छिपकली का या हाउस फ्लाई का? देखिए, सौरिया लैक्रिटिडे जो है वो है वैज्ञानिक नाम ऑप्शन नंबर सी, छिपकली का या फिर लिजर्ड का। याद रखिएगा, छिपकली का वैज्ञानिक नाम है ये सौरिया लैक्रिटिडे। नाम याद रखिएगा, छिपकली, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। चलिए 29वां नंबर क्वेश्चन आ गया है, रसायन विज्ञान में साबुन एक किसका नमक है? ये आप लोग को बताना है, किसका नमक है? रसायन विज्ञान में साबुन किसका नमक है? फैटी एसिड, ग्लाइकॉल, फास्फोरस या अमोनियम कार्बोनेट। तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो जरूर याद रखिएगा, रेलवे स्पेशल क्वेश्चन है ये, याद रखिएगा, रेलवे में बहुत बार आ चुका है ये क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option number A, fatty acid. याद रखिएगा, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं इसलिए बोल रहा हूं बार बार, फैटी एसिड याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आ गया है, जी अगला क्वेश्चन आ गया है, चापचर कूट किस राज्य का त्योहार है? चापचर कूट किस राज्य का त्योहार है? मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम या मेघालय? तो इस क्वेश्चन का जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी, मिजोरम का त्योहार है ये चापचर कूट। नाम याद रखिएगा, मिजोरम का त्योहार है। आगे बढ़ते हैं इकतीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर।
किस प्रकार का रोगजनकन जल जनित रोग यानी सार्स का कारण बनता है? सार्स का जो यहाँ फुल फॉर्म है वो है सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, गंभीर तीव्र श्वसन सिंड्रोम। ठीक है, सार्स का फुल फॉर्म आप लोग नोट कर कर लीजिएगा, सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ठीक है, किस प्रकार का रोगजनकन जल जनित रोग सार्स का कारण बनता है? सार्स का फुल फॉर्म है सर्व एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। तो वायरल ऑप्शन है आपके, परजीवी, प्रोटोजोआ या बैक्टीरियल। तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है option number A viral. Option number A viral, याद रखिएगा इस क्वेश्चन का सही उत्तर है। आगे बढ़ते हैं बत्तीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? देखिए टॉप क्लास का क्वेश्चन है ये, इस बार अभी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन, आपको पता ही है। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा को क्या कहा जाता है? तो McMahon line, Maginot line, Radcliffe line या फिर सर क्रिक। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option number C Radcliffe line. याद रखिएगा रेड क्लिफ लाइन कहा जाता है भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को। इस रेखा का नाम है रेड क्लिफ। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तैंतीसवां नंबर क्वेश्चन, महानदी नदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? बेंगलोर, कटक, बद्रीनाथ या कोटा? तो आप लोग को इसका सही जवाब बताना है। महानदी के तट पर कौन सा शहर स्थित है? सही उत्तर फटाफट आप लोग कमेंट कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, नदियों के ऊपर क्वेश्चन आता है हर बार एग्जाम में। इस क्वेश्चन का सही जवाब याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी कटक। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी कटक इसका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे चौंतीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए इस्तेमाल किए गए साधन को क्या कहा जाता है? विशिष्ट गुरुत्व को मापने के लिए इस्तेमाल किए गए साधन को क्या कहा जाता है? बैथोमीटर, क्रायोमीटर, एरोमीटर या सीमोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर जरूर याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी एरोमीटर, यानी कि ध्वन्यात्मापी। याद रखिएगा एरोमीटर, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे पैंतीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। भारतीय संविधान में कितने लेख हैं? क्वेश्चन बहुत टॉप क्लास का है ये। भारतीय संविधान में कितने लेख हैं? आम नागरिक के ओर से भी आप देखेंगे तो ये क्वेश्चन का उत्तर आप लोग को मालूम होना चाहिए। भारतीय संविधान में कितने लेख हैं? इस क्वेश्चन का सही उत्तर जरूर याद रखिएगा, रिक्वेस्ट करूंगा सबसे। ऑप्शन नंबर डी 395, 395, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर था।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। The low land का लेखक कौन है? देखिए ये एक पुस्तक है the low land, इसके लेखक कौन है ये आप लोग को बताना है। ऑप्शन है अमिताभ घोष, किरण देसाई, झुम्पा लहरी या अरविंद अगीडा। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है option number C Jhumpa Lahiri. The lowland की लेखक झुम्पा लहरी हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं सैंतीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। दिलीप कुमार द्वारा प्रा-, प्राप्त उच्चतम नागरिक सम्मान इनमें से कौन सा है? दिलीप कुमार द्वारा प्राप्त उच्चतम नागरिक सम्मान इनमें से कौन सा है? पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण या फिर भारत रत्न। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है option number C Padma Vibhushan. Option number C Padma Vibhushan इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अड़तीसवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित जीवों में से किसे जीवित और निर्जीव माना जाता है? देखिए कौन सा निम्नलिखित में से ऐसा जीव है जिसे जीवित यानी जीव और निर्जीव दोनों माना जाता है, ये आप लोग को बताना है। जीवाणु, कवक, शैवाल या फिर वायरस। तो यहाँ इस क्वेश्चन का सही उत्तर आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा कौन सा जीव है जो जीवित भी है और निर्जीव भी है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी वायरस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान से इसका सही उत्तर याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी वायरस। ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। कंप्यूटर विज्ञान में VoIP का पूर्ण रूप क्या है? ये आप लोग को बताना है। VoIP का जो फुल फॉर्म है वो क्या है कंप्यूटर विज्ञान में? तो ऑप्शन है virtual over identifier protocol, voice over internet protocol, voice over interface protocol या फिर वॉइस ओवर इंस्ट्रक्शन प्रोटोकॉल। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो जरूर याद रखिएगा, option number B voice over internet protocol, VoIP। ठीक है, voice over internet protocol, option number B. आगे बढ़ेंगे, चालीसवां नंबर क्वेश्चन आ गया है। भारतीय संगीत वाद्ययंत्र देखिए क्या है, सुरबहार किस प्रकार का है? भारतीय संगीत वाद्ययंत्र सुरबहार किस प्रकार का है ये आप लोग को बताना है। तो प्रभाव है, हवा है, तार है या अध्यात्म वाद्ययंत्र है। तो इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी तार यानी स्ट्रिंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी तार यानी स्ट्रिंग इसका बिल्कुल सही उत्तर है, सुरबहार। ठीक है, आगे बढ़ेंगे इकतालीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस पर फूल होते हैं? निम्नलिखित में से किस पर फूल होते हैं? ब्रायोफाइटा, पेट्रिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म या एंजियोस्पर्म। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है आखिरी option, option number D angiosperm. ठीक है, निम्नलिखित में से किस पर फूल होते हैं? तो एंजियोस्पर्म पे फूल होते हैं इनमें से। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
बयालीसवां नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ गया है, इसको एक बार पढ़ लेते हैं। पृथ्वी की परिधि को मापने वाला सबसे पहला कौन था? देखिए ये क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। पृथ्वी की परिधि को मापने वाला सबसे पहला कौन था, ये आप लोग को बताना है। ऑप्शन है एरेस्थेथस, एजूस, एरास्थोनेस या फिर एफेडस। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर जरूर याद रखिएगा। पृथ्वी की परिधि को मापने वाला सबसे पहला कौन था? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी एरास्थोनेसस। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी एरास्थोनेसस इसका बिल्कुल सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे, किस देश ने पहला क्रिकेट विश्व कप जीता है, ये आप लोग को बताना है। किस देश ने पहला क्रिकेट विश्व कप जीता है, सभी को पता है। पुराने जमाने में सबसे अच्छा क्रिकेट कौन खेलता था? ऑप्शन आपके सामने है न्यूजीलैंड, वेस्ट इंडीज, इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही उत्तर है option number B West Indies. याद रखिएगा सबसे पहला क्रिकेट विश्व कप जीतने वाला जो टीम है वो है West Indies, option number B. आगे बढ़ेंगे चौवालीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। Promise me a million times के लेखक कौन है? देखिए ये एक पुस्तक का नाम है, promise me a million times एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है ये आप लोग को बताना है। अमिश त्रिपाठी, दुर्जॉय दत्ता, केशव अनिल या फिर सावी शर्मा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर है option number C Keshav Anil. याद रखिएगा promise me a million times के लेखक केशव अनिल हैं। आगे बढ़ेंगे पैंतालीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। छठे लोकसभा अध्यक्ष जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने, उनका नाम आप लोग को बताना है। इनमें से चार ऑप्शन आपके सामने हैं। छठे लोकसभा अध्यक्ष जो बाद में भारत के राष्ट्रपति बने, वीपी सिंह, नीलम संजीव रेड्डी, वीएस रामदेवी या फिर सुकुमार सेन। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर जरूर याद रखिएगा। सही उत्तर है इस क्वेश्चन का option number B Neelam Sanjiva Reddy. Option number B Neelam Sanjiva Reddy इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है। आगे बढ़ेंगे छियालीसवें नंबर क्वेश्चन पे। पहला क्रिकेट टेस्ट मैच कब खेला गया था? देखिए ये सारे जो क्वेश्चन हैं आपको खुद ही लग रहा होगा कितने इंपॉर्टेंट हैं, तो ध्यान से याद रखिएगा और नहीं याद है तो पीडीएफ डाउनलोड करके रिवीजन जरूर कर लीजिएगा एग्जाम से पहले। पहला क्रिकेट टेस्ट मैच कब खेला गया था? ऑप्शन नंबर सी 1877। याद रखिएगा 1877 में पहला टेस्ट मैच खेला गया था क्रिकेट का, 1877। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज। अच्छा, इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच खेला गया था। जी हाँ, आगे बढ़ेंगे सैंतालीसवें नंबर क्वेश्चन की ओर। आवर इम्पॉसिबल लव का लेखक कौन है? देखिए ये सारे पुस्तक के लेखक के नाम आते हैं एग्जाम में, इसलिए जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पुस्तक के नाम है वो सारे मैं लेकर आता हूं आप लोगों के लिए, ताकि एक भी ना छूटे आप लोगों से। आवर इम्पॉसिबल लव के लेखक कौन है ये आप लोग को बताना है। ऑप्शन आपके सामने है प्रीति शनॉय, रविंदर सिंह, केशव अनिल या दुर्जॉय दत्ता। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है option number D Durjoy Datta, इसका बिल्कुल सही जवाब है। आवर इम्पॉसिबल लव के लेखक दुर्जॉय दत्ता हैं। आगे बढ़ेंगे अड़तालीसवें नंबर क्वेश्चन पे, आपके स्क्रीन पर आ गया है। मायोपिया निम्नलिखित अंगों में से किसे प्रभावित करती है? मायोपिया निम्नलिखित अंगों में से किसे प्रभावित करती है? दिल, त्वचा, आंख या मुंह। मायोपिया याद रखिएगा किसे प्रभावित करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी आंख। ठीक है, आंख को प्रभावित करती है मायोपिया। आगे बढ़ेंगे उनचासवें नंबर क्वेश्चन पे, सभी समय के सर्वोच्च कमाई करने वाली फिल्म कौन सी है? देखिए अब तक की हाईएस्ट जो कमाई करने वाली मूवी है वो कौन सी है? पूरे विश्व की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, भारत की नहीं पूरे विश्व की। सभी समय में सर्वोच्च कमाई करने वाली फिल्म कौन सी है? Avatar, Star Wars, Jurassic Park या डेडपुल? तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है, आप सभी को पता होगा ये अवतार, ऑप्शन नंबर ए। आप लोगों को बता देता हूं कि अवतार जो मूवी है वो 2.782 बिलियन डॉलर्स की कमाई कर चुकी है, उससे ज़्यादा की कमाई कर चुकी है। 2.782 बिलियन से ज़्यादा की कमाई कर चुकी है डॉलर्स में, और इसको भारतीय रुपीस में बताएं तो 17,520 करोड़ से भी ज़्यादा की कमाई कर चुकी है अवतार मूवी, 17,520 करोड़। आगे बढ़ेंगे आखिरी क्वेश्चन पे आज का। जी हाँ, गैर हरे पौधों में निम्न में से कौन सी चीज़ की कमी होती है जो पौधे हरे नहीं होते? ठीक है, गैर हरे पौधों में निम्न में से कौन सी चीज़ की कमी होती है? क्लोरोफिल, लाइक्रोफिल, काइनोफिल या फिर फोटोट्रोपिज्म। तो आप लोग को इसका सही उत्तर बताना है, क्लोरोफिल, लाइक्लोफिल, स्नायोफिल या फिर फोटोट्रोपिज्म। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर सभी को पता है, हम लोग साइंस में पढ़े हैं। देखिए 250 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट क्लास आएगा मंडे को रात को 8:30 बजे, आप सभी को टाइमिंग इसका पता ही है।
ढाई सौ क्वेश्चन मैंने करा दिए इस हफ्ते में। फिर मंडे से चलेगा साढ़े आठ बजे से क्लास रेगुलर उस वीक का। ध्यान से आप लोग कोई भी क्लास जनरल साइंस का मिस मत कीजिएगा। 40 मार्क्स का जनरल साइंस का क्वेश्चन आने वाला है, आप लोगों का 39 तक का तैयारी तो कराऊंगा ही, तो ध्यान से कोई भी क्लास मिस मत कीजिएगा। Successkey98.in पर जाइएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक भी कोई भी pdf download नहीं किया इस वीक का, तो सारा पीडीएफ वहां पर अपलोड किया हुआ है, जाकर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर आप लोगों को Successkey98.in खोलने में कोई प्रॉब्लम आता है तो टेंशन मत लीजिएगा, कल सुबह पूरा Successkey98 अप हो जाएगा ये वेबसाइट और आप लोग आराम से pdf download कर पाएंगे, ठीक है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर अब दे देता हूं, ऑप्शन नंबर एक क्लोरोफिल। हम लोगों ने लाइफ साइंस की क्लास में ऑलरेडी पढ़ा था ये क्लोरोफिल, इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। क्लास का टाइमिंग एक बार ध्यान से नोट रखिएगा। नेक्स्ट क्लास जो आने वाला है रीजनिंग का रात को 10 बजे, जितने भी फ्रेंड्स देख रहे हैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि रात को 10 बजे जरूर आइएगा रीजनिंग का क्लास देखने, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है आज का। मैथ्स का क्लास 6 बजे हो चुका है, अभी तक आप लोग नहीं देखें तो ज़रूर एक बार उसको देख लीजिएगा। नेक्स्ट जो क्लास आएगा सुबह साढ़े चार बजे आएगा करंट अफेयर्स का कल, ठीक है। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो भी फ्रेंड्स देख रहे हैं वो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर आप लोग को पसंद आएगा। देखिए मैथ्स, रीजनिंग, जीएस और करंट अफेयर्स का अपना अपना प्लेलिस्ट Successkey98 पर बनाया हुआ है, तो प्लेलिस्ट जाके ओपन कीजिएगा, जो भी क्लास आपको देखना है, आपका क्लास छूटा है वहाँ से जाके देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए कल मिलूंगा, माफ़ कीजिएगा कल नहीं, मैं कोशिश करूंगा संडे मिलूंगा मैं एक स्पेशल क्लास लेकर आप लोगों के साथ। अभी टाइमिंग शेयर नहीं कर सकता उसका, लेकिन मंडे से रेगुलर क्लास होगा साढ़े आठ बजे जीएस का, तो आ जाइएगा। संडे स्पेशल क्लास लेना होगा तो ज़रूर आइएगा, शाम में होगा संडे का।